डाली चिनियों के बारे में मिसेस ची को बताती है क्योंकि उसके बारे में कहीं पे भी कोई भी रिकॉर्ड्स मौजूद नहीं थे, इसीलिए वो लोग उसे लेकर सस्पिशियस हो जाते हैं। ये भी अपने नॉवल के अगले चैप्टर को अपलोड कर देती है, जिसके बाद उन्हें पता चलता है कि उन्हें इस पर काफी सारे व्यूज भी मिले हैं, इसीलिए वो सभी सेलिब्रेशन का कहते हैं। मगर मिसेस ची ये देखकर और भी चिढ़ जाती है और साथ ही में वो किसी को चिनियों की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भी कहती है, जिसके बाद हमें पता चलता है कि किसी ने यी पर प्लेगरिज्म का आरोप लगाया है। एक राइटर है जिससे यी ने उसकी नॉवल कॉपी की है, भले ही स्टोरी अलग हो मगर कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट सेम ही है। इंटरनेट पर हर तरफ यही बातें फैली हुई थी। एक आईडी जिसका नाम नॉर्थ स्टार है, उसी ने ही इस आर्टिकल को छपवाया था, इसीलिए वो सभी मिलकर इस सब बातों को गलत साबित करने का डिसाइड करते हैं, जिसके लिए वो सभी सबूत ढूंढने में लग जाते हैं। हम देखते हैं कि यह सब कुछ वांग डाली ने ही करवाया था। मिसेस ची भी डाली से अपना काम निकलवाने के लिए उसे अपने बेटे के साथ सेट करवाएगी ये कहकर उसे झूठी उम्मीदें देती है, क्योंकि वो जानती है कि डाली शिचुआन को पसंद करती है। शिचुआन भी अपने कॉन्टैक्ट से उस आर्टिकल पोस्ट करने वाले का एड्रेस निकाल लेता है, इसलिए ये भी वहाँ उस एड्रेस पर उस पर्सन से मिलने जाने का डिसाइड करते हैं। तब तक वो लोग भी उस वीडियो को ढूंढ लेते हैं जहाँ पहली बार ये सबको अपने नॉवल के आइडिया के बारे में बता रही थी, जब वो जिंग्यान कंपनी में काम करती थी। वहीं पर ही उसने चिनियो को एम्परर के गेटअप में देखा था, जहाँ उसे देखते ही उसने इसके आगे की स्टोरी भी बना ली, जो कि उस राइटर के नॉवल पब्लिश करने के डेट से भी पहले की फुटेज थी, जिससे कि यही पर लगा प्लेगरिज्म का आरोप भी हट सकता है। यही भी उस राइटर से मिलकर उससे सारी बात क्लियर कर लेती है। दरअसल उसे डाली ने ही झूठे सबूत दिखाकर अपनी बातों में फंसा लिया था। उस राइटर के साथ भी पहले ऐसा प्लेगरिज्म वाला किस्सा हो चुका था कि किसी ने उसका सारा वर्क कॉपी कर लिया और बस तभी से ही उसने राइटिंग करना छोड़ दिया, इसीलिए वो दोबारा किसी के साथ अपने जैसा नहीं होने दे सकती थी। लेकिन यही के समझाने पर उसे फाइनली अपनी गलती रियलाइज होती है। इधर ली जिदुओ को भी यी के नॉवल में से उसकी लिखी कहानी जिसमें वो Time Travel कर एम्परर से मिलती है, उसके दो और वर्जन मिलते हैं जिसे वो चिनियो को भी दिखाता है, जिसे देख वो भी समझ नहीं पाता कि आखिर उसने अपने कहानी के दो वर्जन क्यों बनाए। अब वो लड़की भी अपनी गलती सुधारते हुए सारे सबूत इंटरनेट पे अपलोड कर यी को सपोर्ट करती है। उन्हें पता चलता है कि इस सबके पीछे वांग डाली का ही हाथ है, जिसके बाद डाली भी इस बारे में बात करने के लिए मिसेज ची के पास जाती है, जो बड़े प्यार से उसे ऊपर ही ऊपर अपना सपोर्ट दिखाते हुए उसे अपनी गलती मानने के लिए कहती है, ताकि कंपनी को कोई नुकसान ना हो, क्योंकि शीचुआन से शादी के बाद तो वो भी इस कंपनी की मालकिन बन जाएगी। तो डाली भी बिल्कुल ऐसा ही करते हुए यी के पास अपनी की हुई गलती के लिए उससे माफी मांगने आती है। दोनों भी बाहर आकर आपस में बातें करती हैं। यी भी उसे बड़ा दिल रखते हुए माफ कर देती है और साथ ही में वो उससे ये भी कहती है कि वो उसके अगेंस्ट कोई भी कंप्लेंट फाइल नहीं करेगी। और यहाँ डाली को भी रियलाइज होता है कि वो यी को लेकर कितनी गलत थी।
जिसके बाद चिन्यू भी वहां आता है। दोनों भी आपस में बातें कर ही रहे थे कि उसके दोस्त आकर उसे बताती है कि डाली ने ऑनलाइन पोस्ट डालते हुए यी से माफी मांगी है। इधर डाली भी मिसेज ची को मिस ली के मॉम के साथ बातें करते हुए सुन लेती है कि उनके घर की बहू तो ली चियान ही बनेगी।
जिसके बाद हम देखते हैं कि मिसेज ची अपने बेटे से मिलने आते हैं,
साथ ही में वो उसे ये बात भी बता देती है कि वो चिन्यू पर भरोसा ना करे,
क्योंकि जब उन्होंने उसके बारे में पता करना चाहा तो उन्हें उसके कोई भी रिकॉर्ड्स नहीं मिले।
यहाँ तक कि उसके फॉरेन में पढ़कर आने वाली बात भी झूठ थी। यहाँ मिस डिंग भी यी को बताती है कि शिचुआन उससे चिन्यू के बारे में पूछ रहा था। तभी डाली भी वहाँ आती है जो यी को चिन्यू को लेकर वार्न करती है, क्योंकि मिसेज ची चिन्यू के आइडेंटिटी को लेकर सस्पिशियस है। शिचुआन भी चिन्यू को मिलने बाहर बुलाता है, जो उससे उसके सच्चाई के बारे में पूछता है कि आखिर वो कौन है और कहाँ से आया है। चिन्यू भी अब किसी से और झूठ नहीं बोलना चाहता था, इसीलिए वो कह देता है कि मैं सही समय आने पर सबको सब कुछ बता दूंगा, लेकिन वो चिंता ना करे क्योंकि ये मेरे बारे में सब कुछ जानती है।
अब क्योंकि यी को ऑलरेडी चिन्यू के बारे में सब कुछ पता है, यह जानकर शिचुआन भी थोड़ा रिलीफ फील करता है।
इसीलिए वो भी यहाँ उसके डिसीजन की रिस्पेक्ट करते हुए उससे आगे और कोई सवाल नहीं करता। जिसके बाद वो वांग डाली से मिलकर चिन्यू के झूठे रिकॉर्ड्स बनवाकर उसे अपनी माँ को भिजवाता है, जिसमें उसने बताया कि चिन्यू वाकई में फॉरेन से पढ़कर आया है, बट क्योंकि उसने वहाँ पे अपनी माँ का सरनेम यूज किया इसलिए उन्हें चिन्यू के बारे में कोई भी डेटा नहीं मिला। उसने ये सब कुछ इसलिए भी किया ताकि उसकी माँ आगे चिन्यू के बारे में और कोई इन्वेस्टिगेशन ना करवाए। इधर ये भी बुक ऑफिसर से मिलकर उसे चिन्यू की हेल्प करने के लिए कहती है। अब क्योंकि चिन्यू की सच्चाई बाहर आने पर इससे ये को भी खतरा था, इसीलिए बुक ऑफिसर मिसेज ची की चिन्यू को लेकर के सारे डाउट्स को गायब कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं ये उससे चिन्यू के बारे में सवाल करती है कि अगर कल को वो नहीं रही तो चिन्यू का क्या होगा, जिस पर बुक ऑफिसर उसे ऐसे ख्याल दिमाग में लाने से मना कर देता है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो फिर चिन्यू इस रियल लाइफ में एग्जिस्ट करने लगेगा, मगर वो तुम्हारे बारे में सब कुछ भूल जाएगा। चिन्यू भी मिस डिंग के पास आकर उसे यी के कहानी के दो वर्जन के बारे में पूछता है कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया, उसने अपने ही लिखे नॉवल को दोबारा फिर से क्यों लिखा। जिस पर शाओ शाओ उसे बताती है कि एक बार यी ने उससे कहा था कि वो अपने ही लिखे नॉवल में Time Travel करना चाहती है। वो ऑलमोस्ट पागल ही हो चुकी थी और बस रोए जा रही थी रोए जा रही थी, इसीलिए मैं उस वक्त उसे अकेला नहीं छोड़ पाई और वो जो करना चाहती थी मैंने उसे करने दिया। लेकिन जब से तुम उसके लाइफ में एंटर हुए हो वो तब से खुश रहने लगी है। अब चिन्यू को भी डाउट होने लगता है कि यी के Time Travel से वापस आने के बाद से ही वो उसके बारे में सब कुछ भूल गई है। तभी उसे बुक ऑफिसर का ख्याल आता है कि हो ना हो इसके पीछे जरूर उसी का ही हाथ होगा। जिसके बाद अगले सीन में हम चिन्यू को यी के पास देखते हैं, मगर तभी वो अचानक से बेहोश हो जाता है और हम देखते हैं कि धीरे धीरे अब चिन्यू की बॉडी ट्रांसपेरेंट होने लगी है। अब यी ये देखकर डर जाती है और उसे डिसअपियर होने से रोकने के लिए वो दोबारा अपनी लिखी वही Time Travel वाली नॉवेल को पढ़ने लगती है, मगर इसका भी चिन्यू पर कोई असर नहीं होता तो उसे बुक ऑफिसर वाली बात याद आती है।
और वो अपने ब्लड से उसे बचाने की कोशिश करती है, जिस चक्कर में वो अपने हाथ पे ही कट लगा लेती है।
इसी बीच उसे अपनी और चिन्यू के साथ बिताई हुई कई सारी यादें भी दिखाई देती हैं, जिसका मतलब था कि उसे उसकी पुरानी यादें वापस मिल चुकी हैं। लेकिन तभी वो वही बेहोश हो जाती है। जब चिन्यू को होश आता है तो वो यी को ऐसी हालत में देखकर उसे उठाकर हॉस्पिटल के लिए भागता है। वो अभी भी उसके पास उसका हाथ पकड़े हुए था। तभी यी को भी होश आ जाता है, जहाँ वो उसे देखते ही हक करती है और बताती है कि उसे फाइनली सब कुछ याद आ चुका है कि वही उसकी कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग है, मगर वो यहाँ उसे बुक ऑफिसर के बारे में कुछ भी नहीं बताती। जब चिन्यू डिस्चार्ज की फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करने जाता है तो इसी बीच यी बुक ऑफिसर को बुलाती है, जो उससे उसकी मेमोरीज के बारे में पूछती है, जहाँ पर बुक ऑफिसर भी उसे बता देता है कि उसी ने ही चिन्यू के रिलेटेड उसके सभी मेमोरीज को इरेज कर दिया, क्योंकि उससे यी के तकलीफ देखी नहीं गई। लेकिन अब बुक ऑफिसर उसे वार्न करता है कि अब उसके पास अपने मिशन को कंप्लीट करने के लिए सिर्फ दस दिन ही बचे हैं। ये कहकर वो वहाँ से गायब हो जाता है।
जिसके बाद हम देखते हैं कि अब जितना भी समय बचा है वो चिन्यू के साथ ही बिताना चाहते हैं, इसीलिए वो उन सभी कामों की लिस्ट बनाते हैं जो वो एक दूसरे के साथ करना चाहते हैं। इधर मिसेज ची को देखते हैं कि ये के लिखे नॉवल हिट हो चुकी है, इसीलिए वो काफी इनसिक्योर हो जाती है और डाली से इस बारे में बात करने आती है जो उस वक्त अपने केबिन में नहीं थी। जब वो ऐसे ही उसका पीछे चेक करती है तब उन्हें पता चलता है कि अब डाली भी यी की तरफ ही हो चुकी है, इसीलिए वो उस पर गुस्सा करती है। डाली भी उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि यी पर टाइम वेस्ट करने से कुछ नहीं होगा, हमें अपने आप पर मेहनत करनी चाहिए, मगर मिसेज ची के पल्ले तो कुछ पड़ता ही नहीं। तो डाली भी अब तक के उनके सपोर्ट के लिए उन्हें शुक्रिया कहकर कंपनी को छोड़कर वहां से चली जाती है, जिसे मिसेज ची भी जाते हुए देखती रहती है मगर रोक नहीं पाती।